सबसे पहले तो आप सभी लोगों को फिर से गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी को, आप सभी के परिवार को और पूरे देश को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। ये एक ऐसा फेस्टिवल है जो हम लोग सब मिलकर सेलिब्रेट करते हैं और ऑलरेडी हम लोग इसको ऑलरेडी मैंने आप लोगों को विश कर दिया था, तो सेकंड टाइम में विश कर रहा हूँ। 4 बजे हम लोग ऑलरेडी विश कर चुके हैं। फिर से आप लोगों को अच्छे से एंजॉय कीजिएगा इसको। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज वही लगती है मुझे कि हम लोग सब इसको मिलकर सेलिब्रेट कर सकते हैं। नॉर्मली आप लोग देखते हैं दिवाली, ईद, दशहरा या क्रिसमस सब अलग अलग कैटेगरी में कहीं ना कहीं डिवाइड हो जाते हैं, पर लेकिन ये एक ऐसे त्योहार की तरीके से हम लोग सेलिब्रेट करते हैं जिसमें पूरा देश एक धागे में पिरो दिया जाता है। तो इसलिए अच्छे से इनको एंजॉय किया कीजिए, ठीक है। तो काफी अच्छा लगता है जब आप लोग इसे इस तरीके से चीजों को सेलिब्रेट करते हो और मिलजुल कर सेलिब्रेट करते हो, तो इसका अपना ही एक नजारा होता है। पर लेकिन अब की बार जो है चीजें काफी सारी चेंज आप लोगों को यहाँ पर दिखने वाली हैं। एक साइड में आप लोग गणतंत्र दिवस की परेड दिखेगी, तो दूसरी साइड में आप लोगों को यहाँ पर ट्रैक्टर की रैली नजर आएंगी। काफी ह्यूज मात्रा में ट्रैक्टर यहाँ पर पहुंच चुके हैं दिल्ली के अंदर। तो देखते हैं किस तरीके से शांति के साथ में पूरा जो ट्रैक्टर परेड यहाँ पर चलने वाली है। अभी फिलहाल आप लोग देखते हैं यहाँ पर ये गाजीपुर जो बॉर्डर है उसको सील कर दिया गया है यहाँ पर पुलिस के द्वारा। तो आने वाले टाइम में कैसे यहाँ पर सिचुएशन को नॉर्मल किया जाएगा और किस तरीके से जो प्रोटेस्ट है वो आगे चलने वाला है, तो उसके बारे में बात की जा रही है। एक छोटी सी न्यूज है, ये कई सारे बच्चों के माइंड में कंफ्यूजन चल रहा है और क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए बन सकता है और देश में क्या चल रहा है उसके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए। इंडिया और चाइना के जो अभी जो आज जो फोर्सेज है उनका क्लैश देखने को मिला नाकुला पास के अंदर। तो ये जो वर्ड यहां पर लिखा हुआ है नाकुला, तो इसको आप लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन में कई सारे बच्चे देखने को मिल रहे हैं, तो कंफ्यूजन में आप लोगों का दूर करता हूं। पहले आप लोग देखिए यहां पर, आप लोगों ने कुछ दिनों पहले देखा यहाँ पर ये था पेंगोंग तोशो लेक, ठीक है। तो पेंगोंग शो या फिर तोशो लेक आप लोग इसको बोल सकते हैं। ये कहां पर था? ये था लद्दाख के अंदर में। तो ये पर्टिकुलर एरिया अभी रिसेंटली न्यूज में था। अब जो न्यूज में है ये है नाकुला सेक्टर, नाकुला पास। तो ये नाकुला को आप लोग समझिए, पहले आप लोग इसी को देखिए। तो ये तो यहाँ पेंगोंग लेक था, यहाँ पर ये एग्जैक्ट आप लोग देखते हैं, यहाँ पर ये हो गया पेंगोंग लेक, आधा ये अपनी साइड में है, आधा चाइना की साइड में है। तो इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। अब यहाँ पर बात करें हम लोग नाकुला, तो नाकुला यहाँ पर है, ये इंडिया और जो चाइना के बॉर्डर पर देखने को मिलेगा और सिक्किम राज्य के अंदर है। तो पहला लद्दाख यूनियन टेरिटरी के अंदर था, अब सिक्किम राज्य के अंदर है। पर लेकिन कई सारे बच्चे इसको कंफ्यूज कर रहे हैं नाथुला के साथ में, ठीक है। तो इसको डिस्कस करूंगा अभी। ये देखिए कई सारे बच्चे यहां पर डिस्कस करें इसको नाथुला, तो नाथुला यहां पर है, थोड़ा सा नीचे आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये चुंबे वैली है यहां पर, तो नाथुला आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा और नाकुला आप लोगों को यहां पर कहीं देखने को मिलेगा। ये देखिए ये है नाकुला, ठीक है, यानी कि नाथुला तो यहां पर है नीचे और ये है नाकुला। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना आप लोग, कई सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो रहे थे कि सर ये नाकुला या नाकुला, नाथुला। तो नाथुला यहां पर है जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगा, चुंबे वैली है यहाँ पर ये, जहां डोकलाम सेक्टर में काफी लंबे समय से डेडलॉक रहा था। इंडिया और चाइना की जो फोर्सेस थी उसके आमने सामने खड़े थे। अब यहाँ पर ये वाला पर्टिकुलर रीजन ये है। तीस्ता रिवर भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, जो कि कई बार न्यूज में रहती है, तो कंफ्यूज आप लोग मत होइएगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आप लोगों से मैप बेस्ड क्वेश्चन भी बन सकता है। तो ये सिक्किम राज्य में है और वो था लद्दाख यूनियन टेरिटरी के अंदर। अभी यहां पर आप लोग देखिए, ये यहां पर ऊपर है और ये यहां पर नाथुला नीचे था। तो ये पर्टिकुलर मैप आप लोगों के माइंड में क्लियर होना चाहिए, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट जो न्यूज है, हालांकि ये मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पर भी शेयर कर दी थी। यहां पर जो बात की जा रही है, हमारी कंट्री में रिसेंटली अभी पद्म अवार्ड दिए गए हैं। आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जो पद्म अवार्ड है वो तीन कैटेगरी में डिवाइड है। सबसे ऊपर आता है पद्म विभूषण, दूसरे नंबर पर आता है पद्म भूषण और तीसरे नंबर पर आता है पद्म श्री। तो ये पद्म कैटेगरी के तीन अवार्ड है। और अगर सिविलियन अवार्ड में आप लोग बात करें, जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है भारत रत्न, वो एक सबसे ऊपर हमारी कंट्री में आता है। पर दूसरे नंबर पर अगर इस अवार्ड में आप लोग कैटेगरी तो पद्म विभूषण आता है। तो सेकंड हाईएस्ट जो अवार्ड है और पद्म कैटेगरी में जो हाईएस्ट अवार्ड है ये यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट जो न्यूज है यहां पर यह है कि पद्म अवार्ड के बारे में जब बात करते हैं तो श्री शिंजो एबे जो फॉर्मर प्रेसिडेंट, जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे जापान के, उनको पब्लिक अफेयर में ये पद्म विभूषण दिया गया है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बड़ी फ्रिक्वेंटली पूछ लिए जाते हैं, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। और कई सारे जो ऐसे जो हमारी कंट्री के जो लीडर हैं उनको पोस्टुमसली दिया गया है, यानी कि उनके मरणोपरांत दिया गया है। तो इसी में यहां पर एक जो इंपॉर्टेंट इंसान है वो है एसपी बाला सुब्रमण्यम, ठीक है। आर्ट की फील्ड में दिया गया इनको, ये तमिलनाडु से आते हैं। तो जापान से यहां पर जो देखने को मिले, जापान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इनका नाम याद रखिएगा। अब यहां पर चेंज हो चुके हैं, पहले प्राइम मिनिस्टर थे, बीमारी की वजह से इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। तो ये आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। इसी के साथ में यहां पर बात की जा रही है, ये है नरेंद्र सिंह कापने, ठीक है। तो ये पोस्टुमसली इनको दिया गया साइंस एंड टेक के फील्ड में, ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। तो कम से कम ये दो आप लोग जरूर याद रखिएगा, एक तो हो गया शिंजो एबे के लिए जापान और दूसरा हो गया यहां पर यह नरेंद्र सिंह कापने, ठीक है। तो यहां पर ये साइंस एंड इंजीनियरिंग के फील्ड में इनको दिया गया और ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से थे, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों से डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं, थोड़ा सा अलग हटके यहां पर हो गए। बाकी एक बार नजर सबके ऊपर डाल लीजिएगा, लिस्ट मैंने प्रोवाइड करा दी है, पद्म विभूषण और पद्म भूषण, ठीक है। तो पद्म विभूषण है आप लोगों के साथ में, आप लोगों के सामने 7, ठीक है। इसी के साथ में बाकी के पद्म भूषण हो गए, ये 7 हो गए और बाकी के 10 पद्म भूषण हो गए। तो ये मैंने आप लोगों यहां पर प्रोवाइड कराए हैं। तो कल ही ये हमारी कंट्री में डिक्लेयर किए गए हैं ये अवार्ड, जो कि आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये आप लोग इसके बारे में हल्का सा आइडिया जरूर रखिएगा, ठीक है। तो यहां पर ये बेसिक इंफॉर्मेशन है, क्वेश्चन बन जाते हैं कई बार मैच करने के लिए आते हैं कौन कौन से फील्ड में ये पर्सनैलिटी आते हैं, तो ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ में यहां पर बात की जा रही है मौलाना वाहिदुद्दीन, ठीक है, खान के बारे में। ये यहां पर स्पिरिचुअलिज्म से रिलेटेड थे, यहां पर ये बीबी लाल के बारे में बात की जा रही है, यहां पर ये आर्कियोलॉजी से रिलेटेड यहां पर बात की जा रही है। और यहां पर श्री सुदर्शन साहो, तो आर्ट के फील्ड में ये उड़ीसा से है, ठीक है।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो पद्म विभूषण है, 7 और 10 हो गए पद्म भूषण, जिनको आप लोग यहां पर देख सकते हैं, ठीक है। पोस्टुमसली जिनको दिया जाता है, जैसे यहां पर बात की जा रही है तरुण गोगोई को, तो आसाम से बात की जा रही है यहां पर ये पब्लिक अफेयर के अंदर, जो कि फॉर्मर चीफ मिनिस्टर भी थे यहां पर ये, तो ऐसे भी आप लोगों से क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। रामविलास पासवान साहब पोस्टुमसली दिया गया है पब्लिक अफेयर के लिए, ये बिहार से आते थे, ठीक है। इसी के चलते आप लोग यहां पर देखते हैं और भी यहां पर ये केशु भाई पटेल को ये पब्लिक अफेयर में गुजरात से निकल कर आते थे, तो ये पद्म भूषण है, ओके। तो ये भी मैंने थोड़ा सा आप लोगों को आइडिया दे दिया क्या कि ताकि आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन न रहे। बाकी अगर इसके बारे में बात करूं तो नोवा सेशन अभी यहां पर देखने को मिला था इंडिया और चाइना के बीच में। अब 10वां राउंड यहां पर होगा सून, देखते हैं क्या कंडीशन निकल कर आती है। तो जो झड़प अभी यहां पर चल रही है ये इंडिया और चाइना के बीच में, ये आने वाले टाइम में कब तक शांत होगी, क्योंकि चाइना की साइड से काफी अग्रेशन रोल प्ले किया जा रहा है, हमारी कंट्री को सप्रेस करने की कोशिश की जा रही है, पर हमारी कंट्री में भी जो हमारी फोर्सेज हैं वो पीछे नहीं हट रही है, बिल्कुल मुंह तोड़ जवाब यहां पर दे रही है, ये अच्छी बात है। अभी कुछ दिनों पहले ट्रेसपास के बारे में हम लोगों ने बात की थी, ट्रेसपास। तो ट्रेसपास होता है किसी पर्टिकुलर एरिया में चले जाना, अपना हक दिखाना वहां पर, तो पर्सन का होता है, या फिर आप लोग बोल सकते हैं एक तरीके से किसी पर्टिकुलर जैसे लैंड के बारे में आप लोग बात करते हैं, ठीक है, ये भी आप लोगों को देखने को मिलता है। या किसी की संपत्ति यानी कि चैटल्स जिसको आप लोग बोलते हैं उसके ऊपर अपना हक जमाना, लैंड के ऊपर हक जमाना, पर्सन के द्वारा ट्रेसपास करना, तो कई सारे ऐसे मुद्दे देखने को मिलते हैं। तो एक कानूनी बहाने के बिना दूसरे की भूमि में प्रवेश करना, तो ऐसा आप लोग बोल सकते हैं इलीगल तरीके से दूसरी कंट्री में एंट्री करना, तो ये हो गया यहाँ पर ट्रेसपास। तो ये कई तरीके से होता है, पर्सन का, चैटल्स, किसी की प्रॉपर्टी, लैंड में, ये सारी चीजें हल्का सा एक ओवरव्यू आप लोग इसके बारे में रख सकते हैं, कई बार आप लोगों से क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। आज का जो आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है ये है नॉर्वेजियन सी, जाकर इसको मैप में नहीं हारेगा कहां पर ये लोकेटेड है, फिर नेक्स्ट डे हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। ओके, आइए अब आज के आर्टिकल देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट और काफी इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, एक एक कर हम लोग यहां पर नजर डालेंगे। सबसे पहले तो यहां पर यही आर्टिकल बात कर रहा है जो रिपब्लिक डे की अब की बार की परेड देखने को मिल रही है वो काफी डिफरेंट होने वाली है। एक साइड में तो हमारी कंट्री में जो 26 जनवरी के दिन जो आप लोगों को देखने को मिलता है इंडिया गेट के ऊपर परेड रहेगी, और दूसरी किसानों की परेड आप लोगों को पैरेलल में देखने को मिलेगी। तो इसके चलते काफी ज्यादा जद्दोजहद यहां पर नजर आएगी, यानी कि सोसाइटी जो है वो काफी लार्ज स्केल पर आपको अब की बार जो है वो डिवाइड नजर आ रही है। तो कैसे चीजें आगे बढ़ेगी तो ये सोचने वाली बात है। और खासकर एक साइड में कोरोना ने काफी लार्ज स्केल पर ऑल ओवर वर्ल्ड में तबाही मचा रखी है, तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ये बात की जा रही है। दूसरा फिर से यहां पर वैक्सीनेशन के बारे में बात की जा रही है कि किस तरीके से जो वैक्सीनेशन है वो हम लोग को टारगेट करना चाहिए। अब यहां पर जो वैक्सीनेशन है वो खासकर उन रीजन में जहां पर काफी लार्ज स्केल पर जो हॉट स्पॉट देखते थे हम लोग को फोकस करना चाहिए। तो ये कई सारे मुद्दे हैं दवाइयों के बारे में बार बार चलते रहते हैं, तो हल्का सा आइडियाज के बारे में आप लोग रख सकते हैं। कई बार पता चलना चाहिए बेसिकली चल क्या रहा है, ठीक है, एक ओवरव्यू तो होना चाहिए कम से कम, एग्जाम में पूछा जाए ना पूछा जाए पर सोसाइटी में क्या चल रहा है आप लोगों को पता होना चाहिए।
नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है, बिहार से रिलेटेड आर्टिकल है पर लेकिन ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये बिहार के पॉइंट ऑफ से नहीं देखना, हम लोग इसको कंट्री के पॉइंट ऑफ से देखेंगे। अभी यहां पर एक रूल और रेगुलेशन की बात की जा रही है। अगर कोई भी पोस्ट आप लोग करते हो सोशल मीडिया पर तो आप लोगों के गले में फंदा डाला जा सकता है, यानी कि आप लोगों को पकड़ा जा सकता है, तो थोड़ा सतर्क हो जाइए, क्या काम किया जा रहा है वो समझेंगे। यहाँ पर नेपाल के अंदर क्या कंडीशन बनी है, हल्का सा नजर इसके ऊपर भी हम लोग डालेंगे। इंटरेस्टिंग आर्टिकल बोल सकते हैं, क्या जो बाइडन और जो कमला हैरिस है उनकी जो जोड़ी है प्लानेट को बचा सकती है? तो क्या यूएसए में पहले से ही ऐसे थे जैसे डोनाल्ड ट्रंप साहब निकल कर आए हैं? तो एक हिस्ट्री समझाने की कोशिश की गई है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप लोग यूज कर सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के लिए, देखिए बजट प्रस्तुत किया जाएगा फरवरी में, तो इसके चलते कई सारे आर्टिकल आएंगे, बजट में ये करना चाहिए, बजट में वो करना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, तो ये सारे सजेशन बेस्ड आर्टिकल रहते हैं। तो देखिए 4-5 दिन बाद बजट आ ही जाएगा, तो इसके चलते ये सारे आर्टिकल आप लोग इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि ये तो एक तरीके से अपना सजेशन देंगे, ऐसा कर लो ऐसा कर लो, पर लेकिन एग्जैक्ट जब बजट प्रस्तुत किया जाएगा तो एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन आप लोगों को वहां पर देखने को मिलेगी, तो वो सही डेटा होगा जो आप लोग यूज कर सकते हैं एग्जाम के लिए, ठीक है। ये डेटा किसी काम का नहीं रहेगा 4-5 दिन बाद, जब यहां पर एग्जैक्टली सही डेटा आप लोगों के सामने निकल कर आएगा बजट और इकोनॉमिक सर्वे का, तो इसलिए ये सब चीजें आप लोग इग्नोर कर सकते हैं। नेक्स्ट जो यहां पर बात की जा रही है ये किस तरीके से इंपैक्ट पड़ेगा जो बाइडन का चाइना के ऊपर, तो वो है तो हमारे लिए काम का नहीं है। चाइना जिस तरीके की हरकतें कर रहा है, जो बाइडन के बारे में अगर बात करें तो हालांकि थोड़ा लिबरल रह सकते हैं ये चाइना के लिए, पर लेकिन फिर भी एक टेंडेंसी जो बन गई है आज के डेट में चाइना की जो इमेज बन गई है कि चाइना गलत तरीके से हर एक एरिया में अपना प्रभाव छोड़ने की कोशिश कर रहा है, उसके चलते यहां पर यह मुद्दा जो है वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं जो चाइना जो आज की डेट में जो यूएसए की प्रेजेंट जो प्रेसिडेंसी है उसको सोचने के लिए मजबूर करेगा। तो पहले जितने नॉर्मल रिलेशन तो नहीं रहने वाले हैं, ऐसा यहां पर बोला गया, ठीक है। ये यहां पर कार्टून है और ये डेटा पॉइंट है, इसके ऊपर भी हम लोग नजर डालते हैं। कार्टून में जो दिखाया गया पेट्रोल के प्राइस जो है वो काफी ऊपर जा रहे हैं। अगर आप लोग पेट्रोल यूज करते हैं तो आप लोगों को पता होगा। तो यहाँ पर जो बच्चे हैं वो बोल रहे हैं कि ये चिड़िया जा रही है क्या, यानी कि एक तरीके से कमेंट किया जा रहा है पेट्रोल के प्राइस को लेकर। एक बोल रहा है यार ये तो प्लेन लग रहा है, तीसरा बोल रहा है ये मेरे पापा है भाई साहब। <laughs> तो इस तरीके से कार्टूनिस्ट की फॉर्म में यहां पर दिखाने की कोशिश की गई है। ये जो डेटा था मैंने ऑलरेडी शेयर कर दिया था आप लोगों को टेलीग्राम के ऊपर। ये यहां पर बात की जा रही है कि क्या वुमेन जो है आज की डेट में घर में सेफ है। आप लोगों ने कई बार कमेंट सुना होगा कि देर रात घर से बाहर मत जाना, ये प्रॉब्लम हो जाएगी, ऐसा हो जाएगा। कई सारे ऐसे ऑफिशियल भी हमारी कंट्री में, इवन हमारी कंट्री में जो वुमेन से रिलेटेड जो ह्यूमन राइट कमीशन है उनके द्वारा भी यहाँ पर ऐसे शब्द यूज किए गए थे। पर लेकिन अभी जो डेटा निकल कर आ रहा है उसमें ये बोला गया कि सबसे ज्यादा जो महिलाएं आज के डेट में अनसेफ हैं वो घर के अंदर ही हैं। 70% के करीब जो कंप्लेन रहती है फिजिकल और जो साइकोलॉजिकल जो वायलेंस की उनके खिलाफ, वो घरों से निकल कर आती है, यानी कि घरों में जो वुमेन को टॉर्चर किया जाता है। तो ये 6 साल का डेटा अभी सामने निकाल कर लाया गया है। तो 2015 से लेकर यहां पर 15, 16, 17, 18, 19, 20 तक का डेटा अगर आप लोग देखेगा तो 2020 में आकर ये सबसे ज्यादा बढ़ गया। सबसे बड़ा रीजन इसका ये भी रहा कोविड-19, क्योंकि कोविड-19 की वजह से चीजें जो है वो घर में ही यहां पर फिक्स हो गई, तो उसकी वजह से आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो right to live with dignity, ये इसके चलते जो कंप्लेन निकल कर आई काफी लार्ज स्केल पर। इसी के साथ में जो मैरिड वुमेन है उनको हरासमेंट किया जाता है डोवरी के नाम पर, यानी कि जो एक तरीके से दहेज प्रथा जो चलती है सोसाइटी में, उसके नाम पर जो बातें निकल कर आती है। वुमेन अगेंस्ट डोमेस्टिक वायलेंस आप लोगों को देखने को मिलता है, जो भी दुनियादारी चलती है। इसी के साथ में जो पुलिस है वो भी ढंग से जो चीजों को टैग करके नहीं चलती है। कई सारे रेप वगैरह के अटेम्प्ट भी किए जाते हैं और डोवरी की वजह से जो हत्या होती है, सेक्सुअल हरासमेंट जो देखने को मिलता है, ये सारी चीजें जो वुमेन के खिलाफ होती हैं ये घर में ही होती हैं। यानी कि अगर मोटे मोटे तौर पर देखा जाए तो अगर 100 महिलाएं हैं तो 70 महिलाएं जो इस तरीके की एक्टिविटी फेस कर रही है वो घरों के अंदर फेस कर रही है। 30% है ओनली वो जो बाहर हरकतें देखने को मिलती है। तो ये काफी बुरी कंडीशन आप लोग बोल सकते हैं। यहां पर फिजिकल सेक्सुअल या फिर फिजिकल सेक्सुअल दोनों तरीके के वायलेंस देखने को मिलते हैं, जो कि कई तरीके से लार्ज स्केल पर जो किसी की पिक्चर में नहीं आते हैं। कई बार तो इनको दबा दिया जाता है, कई बार इनके बारे में कोई बात नहीं करता है, इज्जत बेइज्जती वाली बात आ जाती है। स्टेट वाइज में अगर आप लोग देखिए, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और हरियाणा, ये यहां पर आप लोग को देखने को मिलेंगे, ये टॉप पर चल रहे हैं। ठीक है, टोटल कंप्लेन के बारे में बात करें और कंप्लेन जो 1 मिलियन वुमेन में अगर आप लोग देखिएगा तो ये यहां पर सबसे ऊपर दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश आप लोग को नजर आएंगे। हाईएस्ट कंप्लेन रेट है दिल्ली के अंदर में। तो यहां से सिचुएशन समझ सकते हैं, इसलिए हमारी कंट्री में जो दिल्ली थी उसको एक बार को रेप कैपिटल ऑफ दिल्ली भी बोला गया। तो अगर वुमेन इंपावरमेंट के बारे में कुछ लिखने के लिए आता है तो आप लोग इसको यूज कर सकते हैं यहां पर, क्योंकि ये नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के द्वारा ये डेटा प्रस्तुत किया गया है, यानी कि हमारी कंट्री की गवर्नमेंट का डेटा है यहां पर ये, जो कि आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। अगर बात करें यहां पर जो साइलेंस देखने को मिलता है, 86% जो वुमेन है वो एक्सपीरियंस करती है वायलेंस, जो कभी भी उसके बारे में बोलती नहीं है। 77% जो है वे इवन इसको मेंशन भी नहीं करती है कोई इंसिडेंट हुआ है, यानी कि हस्बैंड ने उठाकर थप्पड़ मार दिया या फिर कोई भी ऐसी इंसिडेंट हो गया जिसके बारे में बात ही नहीं करती। ये लगता है कि ये तो इनका हक है जो हस्बैंड का, और ये लगता है कि ये तो ऐसा चलता रहता है, कोई बड़ी बात नहीं है। एक मूवी देखी होगी आप लोगों ने, थप्पड़ करके मूवी आई थी। हर एक इंसान की अपनी यार एक इज्जत है, अगर आप लोगों की आपस में बनती नहीं है तो दुनियादारी को अलग करो। ये कौन सा तरीका है कि एक दूसरे की इंसल्ट की जाती है, तो ये नहीं होना चाहिए। तो फिजिकल सेक्सुअल और सेक्सुअल और फिजिकल दोनों तरीके के जो वायलेंस होते हैं, ये यहां पर 79% फिजिकल, 80% सेक्सुअल और 60% 61% दोनों, ये कभी सामने नहीं आते हैं। किसी को अगर बताए जाते हैं 9% फिजिकल, 9.5% सेक्सुअल और यह है 9.9% फिजिकल सेक्सुअल जो बताए जाते हैं। इस तरीके से आप लोग बोलते हैं। हेल्प के लिए जो बात करते हैं वो ओनली 10, 11%, 9% सेक्सुअल में और 28% फिजिकल और सेक्सुअल दोनों होता है तो बात करते हैं, वरना मुद्दों को वहीं पर ही दबा दिया जाता है। तो ये कंडीशन हमारी सोसाइटी में जो देखने को मिलती है, ये वुमेन की कंडीशन और ज्यादा डिग्रेड कर देती है और कहीं ना कहीं एक पैट्रियार्कल सोसाइटी है जिसमें यूपीएससी ऑलरेडी क्वेश्चन भी पूछ चुकी है कई बार। तो हमारी कंट्री में वुमेन को सेकंड ग्रेड सिटीजन के तरीके से कई बार देखा जाता है। कहने के लिए इक्वल राइट है पर लेकिन रियलिटी में इंप्लीमेंटेशन में इक्वल नजर नहीं आएंगे। तो यहां से आप लोग वो चीजें अंडरस्टैंड कर सकते हैं और गवर्नमेंट खुद ये डेटा प्रस्तुत कर रही है। ठीक है, तो ये था एक डेटा जो कि आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं। एक इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर टॉलरेंस के बारे में, सहनशीलता जिसको हिंदी में आप लोग बोलते हैं। टॉलरेंस जो है बोला जाता है कि one of the salient feature है, यानी कि एक तरीके का प्रमुख विशेषता है हमारे समाज के अंदर में, इंडियन सोसाइटी के अंदर में।
पर बिहार पुलिस के द्वारा जो अभी सर्कुलर सोशल मीडिया की पोस्ट को लेकर रिवील किया गया, ये लो टॉलरेंस दिखाता है क्रिटिसिज्म, यानी कि अगर कोई गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर रहा है तो उसके चलते ये लो टॉलरेंस है, ये एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं अपने टॉलरेंस को। तो इससे क्या पता चलता है कि क्या टॉलरेंस जो है वो अंडर थ्रेट है। और इवन सोसाइटी के अंदर भी आप लोग बोल सकते हैं, अगर आज के डेट में आप लोग देखिए जरा जरा सी देश में रिलीजन के नाम पर, कास्ट के नाम पर, सोसाइटी के नाम पर दंगे होते हैं, हमारी कंट्री में ये भी चीजें देखने को मिलती है। तो वहां पर भी सोशल मीडिया पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, अगर कोई पोस्ट कर दे किसी और मुद्दे की वजह से, दूसरे अगर कमेंट करने लगेंगे तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई, ऐसा कैसे सोच लिया। इवन अगर वैलिड फैक्ट भी कोई प्रस्तुत करे तो उसको भी सप्रेस करने की कोशिश की जाती है। तो लो टॉलरेंस लेवल सोसाइटी में भी देखने को मिलता है। तो इसके ऊपर क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। अभी फिलहाल हम लोग बात करें गवर्नमेंट के बारे में, अगर सोसाइटी के बारे में आप लोगों से पूछा जाए कि सोसाइटी के अंदर जो लो टॉलरेंस देखने को मिल रहा है, क्या क्या मुद्दे यहां पर सामने निकल कर आते हैं, तो इसके ऊपर भी आप लोगों से कमेंट करके क्वेश्चन लिखने को पूछा जा सकता है। ठीक है, तो याद रखिएगा इसके बारे में ऐसे क्वेश्चन बड़ी फ्रिक्वेंटली बन सकते हैं। अभी क्या है इसको हम लोग समझ लेते हैं। बात की जा रही है ये गवर्नमेंट जो है वो काफी ज्यादा खतरे में नजर आ रही है। उसको ये लग रहा है कि अगर कोई भी तुम्हारे खिलाफ कमेंट कर रहा है तो ये कहीं ना कहीं आप लोगों की जो डिग्निटी है वो डाउन हो रही है और क्रिटिसिज्म को भी यहां पर ये एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। तो उसी के बारे में बिहार के द्वारा एक सर्कुलर इशू किया गया है। सर्कुलर में क्या क्या बातें समझ लेते हैं। अगर आप लोग social media Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram, YouTube, कहीं पर भी अगर कोई भी अपना कमेंट करते हैं जिससे गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट के मिनिस्टर या फिर जो ऑफिशियल हैं उनके खिलाफ कोई आप लोग ऐसा कोई काम करते हैं, तो ये यहां पर बोला गया कि कानून की अति संवेदनशीलता और अज्ञानता दोनों को धोखा देता हुआ यहां पर नजर आता है। यानी कि ये जो मुद्दा है ये कहीं ना कहीं एक अलग ही डायरेक्शन में चला हुआ नजर आ रहा है। एक तो कोई ऐसा कानून नहीं है आज के में हमारी कंट्री में जिसके चलते यहां पर ये ऐसा कोई स्टेप उठा सकते हैं, तो किस बेस पर ये काम कर रहे हैं। तो इंटरेस्टिंग वे में आप लोग देखिएगा आर्टिकल में क्या क्या बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। लो टॉलरेंस क्रिटिसिज्म और इसी के साथ में जो पब्लिक ओपिनियन है उसको एक तरीके से दबाना, तो ये यहां पर बेसिक इसका एक अनएक्सेप्टेबल कॉम्बिनेशन आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि आप लोगों के पास में फंडामेंटल राइट है, आप लोग अपनी राय रख सकते हैं। अगर गवर्नमेंट सही नहीं कर रही है तो आप लोग उसको बता सकते हैं कि गवर्नमेंट सही नहीं कर रही है। पर लेकिन यहां पर जैसे इकोनॉमिक ऑफेंसेस जो विंग है जो यहां पर डील करती है साइबर क्राइम के साथ में, उसको यहां पर बोला गया है कि आप लोग इन सब मुद्दों को देखिए कि कोई ऐसी ऑफेंसिव पोस्ट तो नहीं कर रहा है। यानी कि जो साइबर क्राइम के साथ में डील करती है उनको बोला गया कि आप लोग इसके लिए देखिए, और कोई अगेंस्ट प्रिस्क्राइब लो यहां पर अगर देखिए ऐसा कोई एक्शन अगर कोई लेता है तो बात यह की जा रही है कि कोई प्रॉपर लो नहीं है इसके लिए, इसको दूसरी जो विंग है जो साइबर क्राइम को देखती है उसको बोला गया आप लोग ये डील करो। तो एक तो ये वाला मुद्दा काफी इंपॉर्टेंट है हमारी कंट्री में। जो अभी फिलहाल बात करें, एक सेक्शन 66A था जो इंडियन जो यहां पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का, तो ये जो 66A था ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा शट डाउन कर दिया गया था। रीजन क्या था? रीजन ये था अगर कोई भी किसी पॉलिटिकल लीडर के खिलाफ कुछ कमेंट करता था तो उसको उठाकर ले जाते थे। ऐसे कई सारे मुद्दे आप लोगों को महाराष्ट्र में देखने को मिलते, ऐसे कई सारे मुद्दे आप लोगों को यूपी में भी देखने को मिले थे, उत्तर प्रदेश में। तो इसके चलते सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में ये जो था शट डाउन कर दिया गया था, बोला था ये सही तरीका नहीं है, आप लोग जो लोग हैं उनका जो एक तरीके से जो लोग हैं ना जो अपना कोई विचार प्रस्तुत करना चाहते हैं, आप लोग कहीं ना कहीं उसको सप्रेस कर रहे हैं, तो सोसाइटी जो है वो अपने खुलकर विचार प्रस्तुत नहीं कर पा रही है, जिसके चलते प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो इसी के चलते यहां पर जो सिचुएशन ये निकल के आई, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने उसको शट डाउन कर दिया। तो शट डाउन करने के बाद में यहां पर आज की डेट में भी कई सारे एरिया ऐसे हैं इसको बार बार यूज किया जाता है। तो ये जो यूज किया जाता है ये काफी एक गलत मुद्दा आप लोगों को सोसाइटी में देखने को मिलेगा। तो जो ये केस भी आप लोगों से आंसर राइटिंग में अगर लिखना चाहते हैं तो केस भी लिख सकते हैं। ये Shreya Singhal versus Union of India, तो Shreya Singhal versus Union of India का जो केस था ये आप लोग यहां पर मेंशन कर सकते हैं, जिसके चलते 66A को हटाया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का है जहां से इसको हटाया गया था। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकते हैं, पर लेकिन फिर भी इसको बार बार यूज किया जाता है। तो यहां पर जो इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है इनके द्वारा कोई मेंशन तो नहीं किया गया कि किसके बेस पर यहां पर ये काम करने वाले हैं, पर लेकिन इसी के बेस पर यहां पर ये काम करने वाले हैं जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा करार दे दिया गया है, क्योंकि फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है अंडर आर्टिकल 19A के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी हमारे संविधान के अंदर। जब आप लोग फंडामेंटल राइट के अंदर जाएंगे पार्ट थर्ड में, पार्ट थर्ड में 12 से 35 तक जो आर्टिकल है उसमें आर्टिकल 19 का ए का सबसेक्शन, ये सबसेक्शन 1 का ए का जो आप लोग देखेंगे, यानी कि आर्टिकल 19 का 1 का ए जब आप लोग देखेंगे, ये बात करता है फ्रीडम ऑफ स्पीच की गारंटी हम लोग को देता है हमारा संविधान। तो इस तरीके से आप लोग इसको सप्रेस नहीं कर सकते हैं। तो ये ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जब Shreya Singhal versus Union of India का केस आया तो उसमें बोला 66A जो है फंडामेंटल राइट का हनन कर रहा है, तो इसको हटा दीजिए। तो अभी यहां पर जो सर्कुलर इशू किया गया वो इसी को यूज करने वाला है और इसीलिए इसको यहां पर इसको मेंशन नहीं किया गया, बाईपास तरीके से इसको यूज करने की कोशिश की जा रही है। अगर आप लोग देखिए एक्ट जो है जो बाकी का ये तो आप हटा दिया सुप्रीम कोर्ट ने, अब बचा हुआ क्या काम करते हैं, अगर किसी को गलत मैसेज आप लोग सेंड कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी गलत तरीके से किसी के कंप्यूटर से कोई इंफॉर्मेशन चोरी करने की कोशिश कर रहे हैं, किसी की प्राइवेसी का हनन कर रहे हैं, तो ये सोशल मीडिया पर कुछ लिखने की कैटेगरी में नहीं आता है। तो यानी कि ये तो हटा दिया ऑलरेडी जो लिखने वाली था सुप्रीम कोर्ट ने। अब इनको डील करने के लिए यहां पर कोई ऐसा एक्ट का कोई प्रोविजन है नहीं है, तो कैसे डील करोगे? तो कोई स्पेसिफिक लॉ नहीं है यहां पर जिस तरीके से आप लोग यहां पर इसको यूज कर सकते हैं कि गवर्नमेंट को कोई क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो इसको साइबर ऑफेंस की कैटेगरी में आप लोग लाकर रख दे रहे हैं, तो ये कोई सही मुद्दा नहीं है, ये तो फालतू की तरीके से चीजों को यूज करने वाली बात हो गई। साइबर क्राइम जो विंग है वो यहां पर इसको यूज करेगी, ऑफेंसिव पोस्ट को देखेगी, तो कोई पुलिस कंप्लेन आप लोग डायरेक्ट इसके लिए रजिस्टर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसको डील करने के लिए जो ये मजिस्ट्रेट के सामने किया जाएगा उसके बाद में चीजें आगे बढ़ेंगी। तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन यहां पर आप लोग पुलिस इन्वेस्टिगेशन का सब्जेक्ट इसको बोलेंगे ही नहीं, क्योंकि एक्ट के अंदर यहां पर इसके बारे में कोई मेंशन है ही नहीं है। हालांकि गवर्नमेंट के हाथ में पावर होती है कि क्रिमिनल अगर कोई डिफेमेशन केसेस निकल कर आता है, ठीक है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर के लिए, तो यहां पर वो तब होता है अगर कोई ऑफिशियल ड्यूटी पर है पब्लिक सर्वेंट और उसके डिफेमेशन का कोई केस देखने को मिल रहा है, तो वो भी मुद्दा आप लोग यहां पर देखने को मिलेगा। यानी कि अगर सोशल मीडिया पर आप लोग कोई कमेंट करते हैं तो उसको इस तरीके से आप लोग यूज नहीं कर सकते आज के डेट में, जैसे आप लोगों ने यहां पर बोला है, तो कोई ऐसा लॉ नहीं है। तो एक तरीके से इलीगल तरीके से काम करने की कोशिश की जा रही है बिहार गवर्नमेंट के द्वारा, ये राइटर यहां पर समझाने की कोशिश कर रहे हैं। स्टेट गवर्नमेंट के बारे में अगर बात करें तो उसने कोई क्लैरिफाई तो किया नहीं है, तो क्रिटिसिज्म को कैसे वो करने वाले हैं, कोई र्यूमर के बारे में बात की जा रही है, उन्होंने नॉर्मली बोला है कि र्यूमर अगर कोई रहेगा, इंसल्टिंग कोई लैंग्वेज यूज करेगा, तो ये ऐसा नहीं है कि र्यूमर तो कोई किसी तरीके का होगा, चलो वो तो गलत है, पर लेकिन अगर जो गवर्नमेंट ढंग से कोई काम नहीं कर रही है, अगर उसके खिलाफ कोई कमेंट करता है तो ये र्यूमर नहीं है, ठीक है, ये गवर्नमेंट गलत काम कर रही है इसका मतलब। इसी के चलते जो आरजेडी जो है, राष्ट्रीय जनता दल के जो लीडर हैं तेजस्वी यादव, उनके द्वारा बोला गया कि गवर्नमेंट अगर कोई कुछ गलत करेगी तो मैं यहां पर उसको एक्सपोज करूंगा और मुझको जेल में डालो। तो कहने का मतलब यहां पर यह हो गया कि नीतीश कुमार जी ने क्या बोला इसके रिस्पेक्ट में, उन्होंने बोला कि भाई साहब आज के डेट में सोशल मीडिया पर इतना क्रिटिसिज्म हो रहा है कि अच्छा काम लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि अच्छे दिन जो आने वाले थे वो लोगों को दिख नहीं रहे हैं। भाई साहब दिखाओगे तब दिखेंगे ना, आप लोग दिखाना ही नहीं चाह रहे हो। अगर आप लोग दिखाना चाहते तो दिखते लोगों को, और दिखते तो लोग इसको अप्रिशिएट भी करते। कितने सारे बिहार के जो माइग्रेंट वर्कर थे वो कितनी ज्यादा प्रॉब्लम में रहे, आप लोगों ने उनके लिए कोई संज्ञान लिया ढंग से? सारे राज्य सामने निकल कर आए, ऐसी ऐसी एनजीओ सामने निकल कर आए जिनका कभी नाम नहीं सुना था, ऐसे ऐसे लोगों ने काम किया जिसके बारे में कभी हम लोग जानते नहीं थे, पर लेकिन जिनको हम लोगों ने वोट देकर बैठा रखा है वो शांत बैठे हुए थे कि आप लोगों के पास में हक नहीं था। तो ये सारी चीजें जो देखने को मिल रही थी, ये बोल रहे हैं अब यहां पर कोई क्रिटिसाइज करेगा तो ये क्या करेंगे, उसको उठाकर जेल में डालेंगे। तो ये बिल्कुल गलत तरीका है। ये तो क्रिटिक को सप्रेस करना और करप्शन को छुपाने वाली बात होगी कि हम लोग जो भी कर रहे हैं उसको करने दो और तुम अपना मुंह शांत रखो, अपना मुंह बंद रखो। तो क्या ये सही है? तो इसको समझने की कोशिश हम लोगों को करनी चाहिए। ओके, तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। I hope कि आप लोग अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। तो क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो बात करें, अभी रिसेंटली जो 46th president बने यूएसए के अंदर, इनका नाम है जो बाइडन। इसी के साथ में कमला हैरिस जो है यहाँ पर फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट वुमेन बनी, तो ये भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन जो आप लोग याद रखिएगा। आप लोगों को पता होना चाहिए कि डोनाल्ड ट्रंप जो थे वो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो साइन किया गया था कि जो टेम्परेचर है वो हम लोग को कंट्रोल रखना है और कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन हम लोग को घटाना है। तो इसके चलते डोनाल्ड ट्रंप ने ये बोला कि यार ये सारी नेचुरल चीजें हैं, फालतू की बातें हैं, हम लोग इनमें कुछ नहीं कर सकते, ये सारी अपने आप होती है, नेचर इनको अपने आप एडजस्ट कर लेती है, जब जब टेम्परेचर बढ़ता है नेचर अपने आप अपनी चीजों को पलट लेती है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये सारी चीजें बोलकर कि ये नेचुरल है, यहां से अपना पल्ला झाड़ लिया। और पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से जिस दिन रिजल्ट इलेक्शन होने वाला था उसी के दिन यहां पर एक दिन पहले यहां पर वो इससे बाहर निकले, यानी कि एक प्रोसेसर था, ऐसा नहीं है कि एकदम आप लोग निकल जाएंगे। अब जो बाइडन जैसे यहां पर यूएसए का एडमिनिस्ट्रेशन उन्होंने अपने हाथ में लिया, तुरंत इनके द्वारा बोला गया कि हम लोग जो है पेरिस एग्रीमेंट में तुरंत एंट्री करते हैं। तो सबसे पहला डिसीजन यही आया। इसी के साथ में ईरान न्यूक्लियर डील वाला डिसीजन आया। तो कई सारे इंपॉर्टेंट डिसीजन इनके द्वारा लिए गए। तो यहां पर जो आर्टिकल हम लोग देखने वाले हैं, ये हम लोग बात करेंगे कि यूएसए ने जो अभी एंट्री करने की बात की गई है पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट में, तो क्या यूएसए जो है जो वर्ल्ड पावरफुल कंट्री माना जाता है, यहां पर सिचुएशन को नॉर्मल करने की कोशिश करेगा, तो उसके बारे में ये मुद्दा है। तो आफ्टर 4 ईयर जो डोनाल्ड ट्रंप का जो ड्यूरेशन था, जो टेन्योर था, उसमें एंटी इन्वायरमेंट पॉलिसी सारी देखने को मिली डोनाल्ड ट्रंप साहब के द्वारा। क्लाइमेट जो चेंज एक्टिविस्ट थे वो काफी बड़े एक तरीके से प्रॉब्लम में थे। यहां पर जनरल ओपिनियन जो था वो भी काफी एक तरीके चेंज हो चुका था। पर बाइडन और जो हैरिस की अभी ये जोड़ी आई है तो ये अभी व्हाइट हाउस में एंटर कर चुकी है, तो यहां से क्या क्या चेंज होने वाला है वो समझना पड़ेगा। एक तो ये बोला जा रहा है कि ओबामा एरा फिर से रिटर्न आने वाला है। ओबामा भाई साहब के द्वारा ही पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट में इंडिया की एंट्री कराई गई थी, यानी कि ओबामा जी के द्वारा ही मोदी जी को यहाँ पर कहीं ना कहीं सपोर्ट किया गया था कि आप लोग भी पेरिस एग्रीमेंट के अंदर आ जाइए। तो पेरिस एग्रीमेंट जो है वो फिर से यहाँ पर ये पिक्चर में आने वाला है, तो यहाँ से इस तरीके से फिर से इसको सपोर्ट करने वाला है, तो एक अच्छी बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। पर लेकिन इतना आसान नहीं होगा जितना पहले था। यहाँ पर अब चीजें जो होती हैं, देखिए वही है फिर से बातें, जैसे आप लोगों को मैंने समझा था ईरान और जो यूएसए के रिलेशन के बारे में मैंने आप लोगों से बात की थी, पहले रिलेशन अच्छे थे पर लेकिन फिर अब टूट कर फिर से यहाँ पर जुड़ रहे हैं, अब यहाँ पर थोड़ा टाइट हो जाता है उनको सपोर्ट करना, तो एक अलग माहौल आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा। तो वाइड स्प्रेड जो अवेयरनेस है क्लाइमेट चेंज के बारे में, ऐसा नहीं कि अभी देखने को मिल रही है, का पहले टाइम से यहाँ पर यूएसए में इन चीजों को एड्रेस किया जाता है। तो साइंटिस्ट या फिर पॉलिटिकल लीडर इसको पहले से यहाँ पर सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर यूएसए में अभी यहाँ पर ये क्लाइमेट को लेकर इतने सीरियस हो रखे हैं। आज ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं, तो आइए हिस्ट्री थोड़ी सी उठाकर रखता हूं आप लोगों के सामने। 1957 में यानी कि हमारी आजादी के 10 साल बाद ही यहाँ पर यूएसए के अंदर में नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस के द्वारा जो चेयर की गई एमआईटी यानी कि जो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, साइंटिस्ट थे यहाँ पर जिनका नाम था थॉमस एफ मेलोन, ठीक है। तो इनके द्वारा लॉन्च किया गया first journal report on climatology. तो यहाँ पर एड्रेस किया गया जो वेदर ब्यूरो के द्वारा देखा गया, बोला गया कि हमारी जो आज की सभ्यता है ना वो इतने लार्ज स्केल पर यूज कर रही है, जो फॉसिल फ्यूल है जैसे पेट्रोल हो गया, कोयला हो गया, ये सारी चीजें इतने लार्ज स्केल पर यूज कर रही है, तो आने वाले टाइम में ये कहीं ना कहीं एक अलग ही माहौल देखने को मिलेगा। यानी कि आज तक का अगर पुरानी जनरेशन के बारे में बात करें, अगर आप लोग अपने जो दादा के बारे में बात करें तो उनके द्वारा कभी भी इतने रिसोर्सेज यूज किए ही नहीं गए जितने लार्ज स्केल पर प्रेजेंट जो जनरेशन यूज कर रही है। तो ये एक तरीके से काफी ह्यूज हाईएस्ट लेवल का यूज आप लोग इन सब चीजों को बोल सकते हैं। तो इनके द्वारा बता दिया गया था ये 1957 में, तो तब से यहां पर ये चीजें होना स्टार्ट हुई। तो आज के डेट में तो एक अलग ही लेवल पर हम लोग पहुंच चुके हैं। 1965 में प्रेसिडेंट लिंडन जॉनसन जो थे उनके द्वारा साइंटिफिक एडवाइजरी जो कमेटी थी उनके द्वारा बोला गया कि रिस्टोर करना क्वालिटी ऑफ our environment, यानी कि फिर कुछ सालों बाद यहां पर 8-10 सालों बाद फिर से यहां पर इनके सामने चीजें निकल कर आई और बोला गया कि कार्बन डाइऑक्साइड की जो क्वांटिटी है वो हम लोग को कंट्रोल करनी है। तो इसके चलते इन्होंने बोला कि 25% बाई 2000 तक हम लोग को जो चीजें हैं वो इंक्रीज हो चुकी है, उनको कंट्रोल करना है, जिसकी वजह से टेम्परेचर जो है वो लगभग 0.60% से यहां पर लगभग 4% तक रेज हो सकता है, बढ़ सकता है आने वाले टाइम में। यानी कि जिस तरीके से हम लोग कोयला यूज कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग निकाल रहे हैं, फॉसिल फ्यूल हम लोग जिनका दोहन कर रहे हैं, आने वाले टाइम में एक ह्यूज नेगेटिव इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिल सकता है। ये ऑलरेडी इन लोगों के द्वारा बोल दिया गया था पहले ही काफी लार्ज स्केल पर। हाफ डिग्री ऑफ वार्मर बोला गया था होने वाला है जो हमारा प्लेनेट, तो इसमें 19th century के एंड तक यहाँ पर ये चीजें आप लोगों को देखने को मिली जितने लार्ज स्केल पर हम लोग फॉसिल फ्यूल वगैरह बर्न कर रहे थे, तो ये रेस्पॉन्सिबल यहां पर बोला गया। 1979 में जो यहां पर नेशनल रिसर्च काउंसिल जो प्रेसिडेंट जो जिमी कार्टर के द्वारा यहां पर, इसी के साथ में जो जूली कार्नेरी के द्वारा यहां पर, ये जूल कार्नेरी के द्वारा basically University of California Los Angeles के अंदर इनके द्वारा बोला गया कि CO2 जो है वो प्री इंडस्ट्रियल लेवल से जो काफी लार्ज स्केल पर बढ़ रही है, तो 3 डिग्री सेंटीग्रेड तक यहां पर टेम्परेचर बढ़ सकता है।
तो ये सोचने वाली बात है। तो यूएसए की कांग्रेस के द्वारा नेशनल क्लाइमेट एक्ट यहां पर बेसिकली लाया गया, जिसमें यूएसए और दूसरी कंट्री मिलकर काम करेंगे ताकि जो नेचुरल और एक तरीके से जो मैनमेड एक्टिविटी है, यानी कि नेचर तरीके से भी आप लोगों ने देखा होगा कई बार जंगलों में आग लग जाती है तो वहां से भी एक्टिविटी देखने को मिलती है। जैसे ऑस्ट्रेलिया में आप लोगों ने समझा, अभी ब्राजील के अंदर आग लग गई थी, हमारी कंट्री में कई बार यहाँ पर फॉरेस्ट में आग लगती हुई नजर आती है। तो इसके चलते ये बोला गया कि इन सब चीजों को आप लोगों को कंट्रोल करना है, ठीक है। तो ये बातें हैं। तो यानी कि मैनमेड और नेचुरल एक्टिविटी को आप लोगों को कंट्रोल करना पड़ेगा, जैसी हरकतें देखने को मिलती है और प्रोग्राम बनाने पड़ेंगे। और इसके लिए इकट्ठा पैसा करने की बात की गई यहां पर 120 मिलियन फर्स्ट 2 ईयर में। तो ये काफी लार्ज स्केल पर सारा सबने सपोर्ट किया कि हाँ यार ये करते हैं, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि हमारे देश के ऊपर ओनली इंपैक्ट डाल रहे हैं, ऑल ओवर वर्ल्ड में यहां पर ये इंपैक्ट डाल रहा था। इसी के साथ में ये जून 24, 1988 में यहां पर ये the New York जो टाइम्स है इसके फ्रंट पेज पर यहां पर ग्लोबल वार्मिंग हैज बिगन, तो एक्सपर्ट ने यहां पर जो सीनेट है, इनकी जो पार्लियामेंट है उसके अंदर यहां पर ये बातें बताई। तो यानी कि इनके पॉलिटिशियन भी, इनके लीडर भी, इनके साइंटिस्ट भी ऑलरेडी ये सारे काम कर रहे थे। डायरेक्टर ऑफ नासा के बारे में अगर बात करें, इंस्टीट्यूट फॉर स्पेस स्टडीज, जिनका नाम था जेम्स हैंसन, इनके द्वारा भी यहां पर बोला गया कि काफी लार्ज स्केल पर ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है ग्लोबल क्लाइमेट जो डिकेड में अगर अभी आप लोग बात करें, यानी कहने का मतलब ये इतना ह्यूज स्केल पर कभी भी कोई ट्रांसफॉर्मेशन देखने को नहीं मिला जितना ह्यूज स्केल पर अभी देखने को मिल रहा है। तो intergovernmental panel on climate change, जिसके ऊपर तो मैंने वीडियो भी बना रखी है, IPCC by Veer आप लोग सर्च कर लीजिएगा, आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी। इसमें यूनाइटेड स्टेट के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो ये यहां पर काफी लार्ज स्केल पर यहां पर यूनाइटेड स्टेट के द्वारा भी यहां पर जो सॉरी यूनाइटेड नेशन स्टेट नहीं यूनाइटेड नेशन के द्वारा भी यहां पर बताया गया कि intergovernmental panel on climate change, तो दुनिया भर के साइंटिस्ट मिलकर यहां पर ये इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं कि किस तरीके से क्या क्या इंपैक्ट यहां पर क्लाइमेट चेंज कर रहा है एक तरीके से, और किस तरीके से चीजें बढ़ रही हैं। उसके चलते फिर आगे आप लोग यहां पर देखने को मिला, ये था यहां पर UN framework convention on climate change, जिसमें री डी जनेरियो जो कि ब्राजील के अंदर है, तो रियो अर्थ समिट बोला गया 1992 में, जो कि क्लाइमेट चेंज को एड्रेस कर रहा था। और अभी आप लोगों को लेटेस्ट जो देखने को मिला था ये था पेरिस एग्रीमेंट, जो कि फोकस कर रहा था इन सब चीजों के ऊपर। तो बेसिक फंडा क्या था? बेसिक फंडा आप लोगों को पता है कि 2030 तक हम लोग ये भी कोशिश कर रहे हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव किया जाए। क्लाइमेट एक्शन के बारे में बात करें, life below water, life on land, तो इन सब के बारे में अगर आप लोग बात करिए तो काफी सारे मुद्दे ऐसे हैं जिनको सही करने की कोशिश की जाती है ताकि सिचुएशन जो एक सस्टेनेबल हम लोग बना सकें, पर लेकिन ऐसा नहीं हो पा रहा है अलग अलग रीजन की वजह से। एक कोविड-19 भी बहुत बड़ा रीजन यहां पर अभी आप लोग को देखने को मिला, ठीक है। तो ये था कंप्लीट मुद्दा। तो यूएसए की जो गवर्नमेंट है वो काफी कुछ कर रही है और काफी कुछ करेगी आने वाले टाइम में, तो ये ऐसा नहीं है कि फर्स्ट टाइम देखने को मिल रहा है। ओके, यहां पर बात की जा रही है नेपाल के बारे में। नेपाल के प्राइम मिनिस्टर है केपी शर्मा ओली, सॉरी है नहीं थे, तो केपी शर्मा ओली साहब के द्वारा रेजिग्नेशन दिया गया बेसिकली और डिसॉल्व कर दिया गया जो यहां पर असेंबली थी। तो असेंबली को जो डिसॉल्व किया गया इनके द्वारा। तो इनकी जो पॉलिटिकल पार्टी में जो लोग थे इन्होंने पॉलिटिकल पार्टी से ही इनको बाहर निकालकर फेंक दिया। तो अभी फिलहाल क्या है, कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं है यहां पर नेपाल के अंदर में। और जो संविधान है उसके चलते भी एक क्राइसिस आप लोग यहां पर देखते हैं। तो बोला जा रहा है कि पार्लियामेंट डिसॉल्व हो चुकी है, प्राइम मिनिस्टर को रूलिंग पार्टी ने बाहर निकालकर फेंक दिया है और पॉलिटिकल पार्टी जो है वो दो टुकड़ों में डिवाइड हो चुकी है। तो नेपाल में इतनी बुरी कंडीशन शायद ही कभी देखने को मिली है। तो ये काफी बुरी क्राइसिस में नेपाल आज की डेट में है। तो इस क्राइसिस से अपनी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी जो इनकी देखने को मिली केपी शर्मा ओली साहब की, इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है जो हरकतें यहां पर देखने को मिली। पॉलिटिकल क्राइसिस की वजह से इलेक्शन कमीशन ने रिफ्यूज कर दिया किसी भी फिक्शन को यह मानने से कि यह पॉलिटिकल पार्टी का पार्ट है। तो कहने का मतलब यह है कि जो नेपाल है वो काफी क्राइसिस में आज के डेट में जूझ रहा है। अब यहां पर सिचुएशन कैसे नॉर्मल होगी वो आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। अच्छी बात जो मुझे लगी वो ये है कि इंडिया का कोई इंटरफेयर नहीं है इसके अंदर। जो बार बार कमेंट कर देते हैं कि इंडिया इंटरफेयर कर रहे हैं, तो इंडिया दूर दूर तक भी इंटरफेयर यहां पर कुछ नहीं कर रहा है, ये इनकी खुद की कथनी करनी है। तो ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं, वरना हमको नाम लेकर बदनाम करते थे। उत्तराखंड के अंदर हमारा जो उत्तराखंड का एरिया टच करता है, इधर उत्तर प्रदेश का टच करता है, बिहार का टच करता है, याद रखिएगा वेस्ट बंगाल भी नेपाल को टच करता है और सिक्किम टच करता है। तो टोटल मिलाकर हमारी कंट्री के 5 ऐसे राज्य हैं जो नेपाल की बाउंड्री को टच करते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। तो नेपाल के अंदर ये पॉलिटिकल क्राइसिस जिसके बारे में हम लोगों ने बात की, तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में रख सकते हैं। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप लोगों से क्वेश्चन है यहाँ पर आप लोगों से स्काई रोज के बारे में पूछा गया था। स्काई रोज आइलैंड जो है ये ग्रीक आइलैंड है यहाँ पर, ये जो एजियन सी के पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा। पार्ट है यहाँ पर जो बात की जा रही है आर्कियोलॉजी जिसका नाम है स्पोराडिस, ठीक है। तो यहाँ पर स्पोराडाइज जो पार्ट जो आर्कियोलॉजी है यानी एक तरीका ग्रुप है जो आइलैंड का वहां पर देखने को मिलेगा। तो कहां पर ये लोकेटेड, ये है यहाँ पर। तो ग्रीस आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये हो गया यहाँ पर इटली, ठीक है, ये हो गया एड्रियाटिक सी, ये हो गया यहाँ पर जो एजिनियन सी हो गया, इसके बारे में हम लोगों ने बात की है, ठीक है, एजियन सी। तो यहाँ पर ये हो गया आइनियन, ये हो गया यहाँ पर आइनियन सी, ठीक है, ये हो गया मेडिटेरेनियन सी। एक सी यहाँ पर आप लोगों को लिखा हुआ दिख रहा है, आप लोगों को ये बताना है कौन सा सी है, क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। और यहाँ पर हो गया ब्लैक सी। तो मैप जरूर देखा कीजिए आप लोग। तो इस एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में बात की जा रही है, तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है। तो आंसर क्या हो गया, आंसर सी हो गया। तो फिर से आप सभी लोगों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। इसी तरीके से लाइफ को एंजॉय करते रहिए, अपना ध्यान रखिए। यहां से जाकर PDF download कर लेना, इकट्ठी आप लोगों को सारी मिल जाएगी। मेरे साथ में ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर भी कनेक्ट रह सकते हैं, सारे लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करें यार। तब तक के लिए जय हिंद।